नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सत्यकाम और स्वागत है आप सभी का Indian Law School पर। साथियों, इस वीडियो में हम आपके पास इंफॉर्मेशन लेकर आए हैं NFOBC और NFSC के बारे में। जब से दिसंबर 2021 और जून 2022 Merged Session UGC NET का रिजल्ट आया हुआ है, तब से बहुत सारे साथियों को ये इंतजार है कि NTA कब जो है NFOBC और और NFSC की सूची जारी करेगा। बहुत सारे साथी इसमें लगातार इस पर इंतजार कर रहे हैं, वो लगातार इंटरनेट सर्च कर रहे हैं, वेबसाइट सर्च कर रहे हैं और Facebook, यूट्यूब लगातार बहुत सारी वीडियोस वो देख रहे हैं ताकि कोई भी जानकारी उनको प्राप्त हो जाए। तो साथियों, इस वीडियो में हम आपके पास लेकर आए हैं NFOBC और, और NFSC के बारे में बहुत ही ऑथेंटिक जानकारी। इसको जानने के बाद मुझे पूरा यकीन है कि आपको थोड़ा सा तो सुकून मिलेगा। और तो दोस्तों चलिए हम बताते हैं आपको जो सूचना हमें प्राप्त हुई है उसके बारे में। लेकिन उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि फ्यूचर में हमारी कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो जाए। तो दोस्तों हम आपको दिखाते हैं वो सूचना जो हमने RTI के माध्यम से प्राप्त हुई है। आप यहाँ देख सकते हैं वो RTI जिस जो मांगी गई है NTA से और NTA ने वो सूचना प्रदान की है। यहाँ पर एप्लीकेंट नेम और डेट ऑफ रिसीट और कुछ चीज़ें यहाँ पर डिलीट कर दी गई हैं या ये कहीं मिटा दी गई हैं, वो हमारे काम की नहीं है। जो हमारे काम की चीज़ है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। Request filed with request filed with National Testing Agency, text of application आप यहाँ पर देख सकते हैं कि please provide me information on following points. उसमें हमारे काम की जो चीज़ थी वो ये पॉइंट नंबर फोर है जो आपके सामने है। When will NTA release the list of candidates who are eligible for NFOBC based on UGC NET December 2021 dash June 2022 exam. यहाँ आप डेट ऑफ एक्शन देख सकते हैं, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं request disposed of as on 6 January 2023, यानी कि 6 जनवरी 2023 को NTA की तरफ से इसका रिप्लाई दे दिया गया है और ये रिक्वेस्ट जो है वो डिस्पोज ऑफ कर दी गई है। NTA की तरफ से आप रिप्लाई देख सकते हैं, रिप्लाई क्या आया है। बाकी रिप्लाई के साथ हमारा जो मेन है वो रिप्लाई नंबर चार, जिसपे NTA ने कहा है कि list of selected candidates of UGC NET December 2021 and June 2022 merged cycles of for NFOBC will be release soon. यहाँ पर एक चीज है, इन्होंने साफ कह दिया है कि जल्दी ही रिजल्ट घोषित किया जाएगा। इसका अर्थ ये हुआ कि रिजल्ट तो आएगा, देर सवेर रिजल्ट आएगा, हो सकता है जनवरी में ही रिजल्ट आ जाए, क्योंकि अगर इनको रिजल्ट नहीं देना होता तो ये कहते कि there will be no result. But ये कह रहे हैं कि list of selected candidates of UGC NET December 2021 and June 2022 merge cycles for NFOBC will be release soon, यानी कि रिजल्ट आएगा और जो भी NFOBC और NFSC के छात्र हैं, क्योंकि खैर यहाँ पे जानकारी NFOBC की मांगी गई है, लेकिन अगर NFOBC आएगी तो NFSC की भी लिस्ट आएगी, तो जो लोग भी उसमें सिलेक्टेड होंगे वे सभी जो है Scholarship को नवंबर महीने से अवेल करा सकते हैं। देखिए रिजल्ट कब आता है, अगर सून है तो उम्मीद की जा सकती है कि जनवरी में, जनवरी के महीने में NTA रिजल्ट दे देगा, क्योंकि फरवरी में तो फिर से दूसरा एग्जाम होने वाला है, तो पूरी संभावना है कि जनवरी में रिजल्ट आ जाएगा। थोड़ा धैर्य रखना है और रिजल्ट आएगा। जो साथी इस वीडियो को देख रहे हैं और जो NFOBC और, और NFSC के बारे में नहीं जानते हैं, मैं उनको ये बता देना चाहता हूँ कि ये एक Fellowship होती है जो उन छात्रों को मिलती है जो UGC NET का एग्जाम देते हैं और ओबीसी और एससी कैटेगरी से आते हैं और उन्हें jrf कुछ नंबर से वो जेआरएफ चूक जाते हैं। तो ऐसी स्थिति सामाजिक न्याय और सशक्तिकरण मंत्रालय भारत सरकार, मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस और एंड एम्पावरमेंट की तरफ से उन छात्रों को यहाँ पर ये Scholarship दी जाती है जो एक तरीके से जेआरएफ की तरह ही होती है। सारी सुविधाएं इसमें जेआरएफ जैसी ही होती हैं, सारी शर्तें भी जेआरएफ जैसी होती हैं।
साथियों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि नई वीडियो की अपडेट आपको तुरंत प्राप्त हो जाए। शुक्रिया।